जतिन जी, IRB Infra देखे, PNC Infra, इसके अलावा हुटको, NBCC, NCC, सभी में हम शानदार तेजी देख रहे हैं, कोई स्टॉक है जो अच्छा लगदा आपको Infra Space से? As a disclosure, मैं कहना चाता हूँ, कि IRB Infra आमारे हाउस में रेक्मेंट किया हुआ था, आज के टेडिंग सेशन में, इसके ही है, IRB Infra, मैंको लगता है कि रिसेंट का जो करेक्शन आया था, वो अपने सपोर्ट पे आके फिर से एक उपर भी तरह के ग्रैली स्टार्ट कर दिया है, त अगले एक तो दिनों तक कांटिनू रह सकता है, इसके लिए अगर जो इसको इंफरा स्पेस में से इसको पोटेंचल या तो अच्छा स्टॉप अगर जो मेरे को रेक्मेंट करना है, तो डेफिनिटल आया भी इंफरा होगा, मैंको लगता है कि 70-70 पूप तक का इसमें तो आयार भी इंफरा पर नजरिया इस वक्त आपको मिलता हुआ, इस वक्त केडिया साब की तरफ से चलिए, और इस वक्त आपके स्क्रीन पर नेटको फार्मा के रिजल्ट आते हुए, आए 54% से बढ़कर 769 करूड साल दर साल के आधार पर होती हुई, और इस वक्त जो आ आता हुआ, आप साफ तर पर देख सकते हैं कि आए जो है वो 54% वड़ी है और 769 करूड तक पहुँची है जिसका असर साफ तर पर स्टॉक्स पे नजर आता हुआ, मुनाफ़ा जो है वो काफी जबरदस्त बड़ा है और उसकी वज़े से आज हम देख रहे हैं कि स्टॉक म एक जबरदस्त मूव बना हुआ है, बाकी नंबर्स का भी लगातार हम आपको उसके बारे में अपडेट देंगे लेकिन जरा इन नतीजों पर अगर घौर करें राहुल तो किस तरह से देख रहे हैं और आप स्टॉक में देखिए इन नतीजों के बाद से ही किस तरह का एक अच्छा लग रहा है और नैको फार्मा भी आज के मूब के बाद एक एक ब्रेक आउट हो सकता है क्योंकि एक अपवर ट्रेंडिंग चैनल में ट्रेड कर रहा है स्टॉक और एकदम अपर अपर ट्रेंडिंग चैनल में आ गया है मेरा सला यहाँ होगा कि 905 के उपर हम लॉ लॉग जा सकते हैं माफ की जेका 908 है 908 की उपर लॉग जा सकते हैं और स्टॉप लॉस रखेगा 870 पर और लॉंग साइट की तरफ ले कर सकते हैं ठीक है तो नैको फार्मा में अभी भी तेजी के मौके दिखाए दे रहे हैं आप यहाँ पर